हे गाइस सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Atmix को बेल नोटिफिकेशन ऑन करके ऑल का बटन दबा दीजिएगा ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। और भी हमारे वीडियो आप देख सकते हैं हमारे चैनल के अंदर जाके।
हेलो गाइस तो कैसे आप सब? आप सबका स्वागत है Atmix में। दोस्तों, दुनिया में कई सारे dog breeds होते हैं, उसमें से कई डॉग ब्रीड डेंजरस होती है, कई डॉग ब्रीड फ्रेंडली होती है, कई डॉग ब्रीड क्यूट्स होती है, कई तरह से अलग अलग तरह की डॉग ब्रीड होती है। लेकिन कुछ ऐसे डॉग ब्रीड भी होती है जिसको कुछ कंट्रीज़ में बैन किया जाता है या फिर उस डॉग को उस कंट्री में रखना इलीगल कहा जाता है। तो आज हम इस वीडियो में इसी बारे में बात करने वाले हैं top ten illegal dog breeds. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो सबसे पहला डॉग ब्रीड आता है वो है अमेरिकन बुलडॉग। अमेरिकन बुलडॉग एक हैवी मस्कुलर डॉग ब्रीड है और इन डॉग ब्रीड को जो फार्म्स होते हैं उनकी गार्ड के लिए या फिर हंट के लिए यूज़ किया जाता था। और दोस्तों, ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा लॉयल रहते हैं। ये डॉग ब्रीड अपनी जान की परवाह करे बगैर अपने ओनर के प्रति काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्टिव रहते हैं और इसीलिए इन डॉग ब्रीड की जो सोशलाइजेशन है उस पर आपको काफ़ी ध्यान देना पड़ता है, जिससे इनको पता चल जाए कि कौन फैमिली फेस है और कौन सा थ्रेड है, यानी कौन स्ट्रेंजर है। अगर आप इन डॉग ब्रीड की सोशलाइजेशन एंड ट्रेनिंग पे ध्यान नहीं देते तो ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव बन सकता है। इसी के साथ साथ ये डॉग ब्रीड कुछ कंट्रीज़ में बैन है, जैसे कि Denmark, Italy, Singapore and Malaysia. इसका मतलब ये है कि इन कंट्रीज़ में आप इस डॉग ब्रीड को नहीं रख सकते। ये कुछ पॉपुलर कंट्रीज़ है जो मैंने आपको बताई। सेकेंड आता है NEAPOLITAN mastiff. ये डॉग ब्रीड को पुराने समय में as a gladiator dog Roman Colosseums में यूज़ किए जाते थे। ये डॉग ब्रीड काफ़ी ज़्यादा भारी और ह्यूज डॉग्स कहलाते हैं और ये डॉग्स में जो मेल डॉग ब्रीड होती है वो 200 पाउंड से भी ज़्यादा वेट की हो जाती है। और इसी कारण अगर आपके घर में कोई आसपास बेबीज़ हो तो इनको उनके साथ रखना थोड़ा सा डेंजरस हो सकता है। और अगर आप इन डॉग ब्रीड को सिंगापुर में ओन करते हो तो ये इलीगल कहलाता है। अगर आप इन डॉग ब्रीड को रोमानिया में एडॉप्ट करना चाहते हो या ओन करना चाहते हो तो आपको साइकोलॉजिकल इवैल्यूएशन पास करना होगा। Number three, wolf dog. Wolf dog एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक रहा है अमंग जो डॉग ओनर्स है उनके बीच, क्योंकि इन डॉग ब्रीड का जो जेनेटिक स्ट्रक्चर है वो काफ़ी हद तक वुल्फ जैसा है। इन डॉग ब्रीड के कुछ अलग ही चैलेंजेस होते हैं जो डॉग ओनर को फेस करने पड़ते हैं। अगर आप एक न्यू डॉग ओनर हो तो ये मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप इन डॉग ब्रीड को ना लें, क्योंकि इनका एक अनप्रिडिक्टेबल बिहेवियर भी देखा जाता है इन डॉग ब्रीड में। अगर आपको कुछ एक्सपीरियंस हो, सोशलाइजेशन के बारे में जानते हो, तो आप इन डॉग ब्रीड को एडॉप्ट कर सकते हो। और इन डॉग ब्रीड में जो वुल्फ का जेनेटिक स्ट्रक्चर है इसके कारण इनमें कुछ वुल्फ जैसी हरकतें भी देखने को मिलती है। ये डॉग ब्रीड इसी के चलते नॉर्वे और फाइनलैंड में बैन है। अगली जो डॉग ब्रीड है हमारी वो है BOERBOEL. ये डॉग ब्रीड साउथ अफ्रीका से है और ये डॉग ब्रीड का अपीयरेंस है वो बुल mastiff के जैसे दिखता है।
इन dog breed को ब्रेड किया गया था native African dogs and guard dogs में। और ये dog breed को पुराने समय में as a guard dog use किया जाता था। इन 1920 जब इन डॉग थोड़े पॉपुलर हुए, तब इन डॉग्स को पुराने समय में जो माइंस होती थी या डायमंड कंपनीज होती थी, उन जैसे कंपनियों में भी इन dog breed को एज अ गार्ड डॉग रखा जाता था। साथ साथ अभी के लिए भी ये dog breed काफ़ी ज़्यादा अच्छे गार्ड डॉग बन सकते हैं, लेकिन सोशलाइजेशन एंड ट्रेनिंग पे आपको इन डॉग पे भी ध्यान देना पड़ सकता है। और ये dog breed काफ़ी ज़्यादा अच्छे गार्ड डॉग होते हैं और काफ़ी एनर्जेटिक होते हैं, इसलिए इनकी ट्रेनिंग ना दो तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम भी हो सकती है। और इसी के चलते रोमानिया, रशिया एंड सिंगापुर जैसी कंट्रीज़ में इन dog breed को बैन किया गया है। नेक्स्ट जो dog breed आता है वो है dogo argentino. ये dog breed को फर्स्ट ब्रीड किया गया था अर्जेंटीनो में इन 1920 और इनको पुराने समय में as a fighting dog breed use किया जाता था। इन dog breed को ब्रेड करने के लिए एक से ज़्यादा dog breed का यूज़ किया गया है, including Great Dane, Dogo Bordeaux and Irish Wolfhound. In dog breed के जो ब्रीडर थे एंटोनियो सर, इन्होंने इन dog breed को ब्रीड किया गया था as a big hunter dog breed, जैसे कि माउंटेन लायंस के साथ इनकी फाइटिंग करने के लिए। और इसी के चलते ये dog breed more than ten countries में बैन है। जो सिक्स नंबर की dog breed है वो है PRESA CANARIO. ये एक मैसिव फाइटिंग dog breed है, hailing from Spain's Canary Island. ये जनरली हंड्रेड पाउंड से ऊपर के वेट के होते हैं। और ये भी देखा गया कि इन dog breed का एक पैर था जिन्होंने एक thirty three years old man को किल किया था। ये dog breed ओरिजिनली ब्रीड हुए है Aryan Brotherhood for fighting rings, और इन्हीं कारणों की वजह से इन dog breed को बैन किया गया है। इसमें से जो पॉपुलर कंट्रीज़ है वो है Australia, Singapore, New Zealand and Poland. Number seven, Tibetan mastiff. ये dog breed को आपने ज़्यादातर केसों में नहीं देखा होगा कि ये बैन नहीं होते, लेकिन कुछ ऐसी सिटीज़ या कंट्रीज़ कह सकते हैं जहाँ पे ये बैन है, जैसे कि मलेशिया हुई, यूक्रेन हुई, फ्रांस हुई, इन कंट्रीज़ में ये डॉग बैन है।
क्योंकि ये dog breed अगर एग्रेसिव हो जाए तो काफ़ी डेंजरस हो सकते हैं। कई सारे केसेस भी देखे गए हैं जिन कंट्रीज़ में ये बैन है, इसलिए इन कंट्रीज़ में इन डॉग को बैन किया गया है।
और साथ साथ अगर आप इनको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं देते, सोशलाइज नहीं कराते, तो ये dog breed काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव हो सकते हैं। इसी कारण इन dog breed को कुछ कंट्रीज़ में बैन किया गया है। ऐसे ये dog breed काफ़ी ज़्यादा लॉयल एंड हम्बल रहते हैं अपने ओनर के प्रति। तो इस लिस्ट की एट्थ नंबर पे आता है tosa inu. ये dog breed का वेट जो होता है वो हंड्रेड पाउंड से लेकर टू हंड्रेड पाउंड के बीच में कोई भी हो सकता है। ये dog breed एक mix है इंडिजीनियस जापानीज डॉग का और एक वेस्टर्न dog breed का, such as mastiff and bull terrier. और साथ साथ ये dog breed काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव है। इनको पुराने समय में as a fighting dog breed भी यूज़ किया जाता था। और जो आइडियाज़ होते हैं जापानीज़ के कॉम्बैट के मामले में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट होते हैं लोकल्स के मुकाबले में। ये dog breed काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं फाइट में और ये साइलेंटली फाइट करते हैं काफ़ी अच्छे से विदाउट ग्रोलिंग। और इसी के चलते इन dog breed को कई सारे कंट्रीज़ में बैन किया है, जैसे कि डेनमार्क, माल्टा एंड नॉर्वे। जो नाइन्थ नंबर की dog breed है वो है banned dog. ये जो टर्म है banned dog वो सिंस मिडल एज के दौरान से यूज़ किया जाता था। ये डिस्क्राइब करता है लार्ज dog breed को।
और पुराने समय में इनकी जो डॉग्स की चेन होती है वो रात को निकाल देते थे, जिससे कि ये गार्ड कर सके उनके घर को, उनकी प्रॉपर्टी को। और ज़्यादातर जो मॉडर्न बैंड डॉग होते हैं वो प्योर ब्रीड नहीं होते, उनको जो ज़्यादातर है क्रॉस ब्रीड करके बनाया जाता है। उसमें इंक्लूड होता है American pitbull terrier and various mastiffs. In dog breed को बनाने का एक ही गोल था कि इन dog breeds की जो साइज़ हो वो mastiff डॉग्स जितनी हो और जो डेंजरस के मामले में है ए पी बी टी के जितना हो। और ये dog breed भी डेनमार्क, सिंगापुर, मलेशिया ऐसे कंट्रीज़ में बैन है। और लिस्ट के जो टेन नंबर की dog breed है वो है Pitbull. इस dog breed के बारे में आपने ज़रूर सुना होगा, काफ़ी dangerous dog breed में भी इनका नाम आता है और illegal dog breed अगर अडॉप्ट करते हो कुछ कंट्रीज़ में तो उसमें भी नाम आता है। ये dog breed कई सारे ह्यूमंस अटैक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसलिए इन dog breed को इलीगल कुछ कंट्रीज़ में रखा गया है या फिर dangerous dog breed में रखा गया है। ज़्यादातर केसों में इन dog breed की ट्रेनिंग एंड सोशलाइजेशन पे ध्यान नहीं दिया जाता, इसके कारण ये dog breed एग्रेसिव रहते हैं, एग्रेसिव बिहेवियर देखा गया इन dog breed में, इसी के कारण चलते ये dog breed डेंजरस और कुछ कंट्रीज़ में बैन की गई है और ज़्यादातर कंट्रीज़ में इन dog breed को आप एडॉप्ट भी कर सकते हैं। साथ साथ अगर इन dog breed आपके घर में बेबीज़ हो या फिर आप फर्स्ट टाइम डॉग ओनर्स हो तो मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इन dog breed को एडॉप्ट ना करें, क्योंकि इन dog breed को एडॉप्ट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर आप फर्स्ट टाइम ओनर हो तो आप ना लें, क्योंकि इनकी जो ट्रेनिंग और एक्सरसाइज अगर आप फर्स्ट टाइम हो तो आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि ये dog breed एग्रेसिव है, इसके कारण आपको भी प्रॉब्लम हो सकती है और डॉग को भी हो सकती है। और अगर घर में बेबीज़ हो और फर्स्ट टाइम ले रहे हो तो आप ना ही ले तो अच्छा है। अगर आप फर्स्ट टाइम हो आप दूसरे dog breed के साथ जा सकते हो जो काफ़ी लॉयल एंड फ्रेंडली रहते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी top ten illegal dog breeds की वीडियो। अगर आपको इसको पार्ट टू चाहिए या फिर कोई और टॉपिक पे वीडियो बनाना तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं पूरी कोशिश करूँगा वो वीडियो जल्द से जल्द बनाने की। तो दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को। मिलता हूँ आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.